One good morning and welcome back to my new vlog. ये जो वीडियो है ना, ये संडे का ही वीडियो है और इससे पहले वाले वीडियो में आपने देखा होगा कि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी सैटरडे को, तो घर में कुछ भी काम नहीं हुआ था। जो थोड़ा बहुत काम किया भी था वो दोनों बच्चों ने किया था और जो भी खाने वाने का काम था ना वो मेरे हस्बैंड ने किया था। तो बस बच्चे और हस्बैंड ने कुछ इस तरीके से मिलके घर संभाला। सुबह जब मैं उठी तो घर की हालत मैंने आपको बताई थी कि चीज़ें पूरी अस्त व्यस्त थी। फटाफट से जो है अपनी चीज़ों को मैंने ठीक जगह पे रखा और आ, मैंने सीधे जो है ना राजमा बॉईल करने के लिए चढ़ा दी थी, क्योंकि लंच जो है आ, मेरे हस्बैंड बनाने वाले थे और मैं लग गई थी अपना घर की सफाई में। तो बस फटाफट से जो है यहाँ पर लगा लिया है मैंने झाड़ू और उसके बाद जो है मैं लगाऊंगी जल्दी से पोछा। एक साइड जो है मैंने कपड़े भी लगा दिए थे क्योंकि बच्चों के स्कूल ड्रेस वगैरह बहुत सारे कपड़े थे जो कि मुझे वॉश करने थे। तो यही होता है ना, हम लेडीज़ का एक दिन बीमार पड़ जाए ना तो पता क्या होता है कि पूरे घर का routine जो है ना वो बिगड़ जाता है। तो यही हुआ मेरे साथ भी। अब उधर जो है मैं कपड़े सुखा के आ गई हूँ, इधर बहुत सारे बर्तन थे वॉश करने के लिए। ये वाले बर्तन ना नाइट के बर्तन थे, मतलब रात को मैं तो नहीं छोड़ती हूँ, लेकिन क्योंकि हस्बैंड ने खाना बनाया था तो बस इस वजह से जो है उन्होंने बर्तन वगैरह शायद नहीं वॉश किए थे। तो जो है रात के बर्तन, सुबह नाश्ते के बर्तन मिला के ये काफ़ी सारे हो गए थे। सबसे पहले जो है इनको धो दूँगी। इससे पहले जो है घर में झाड़ू वगैरह मैं लगा ही चुकी थी, डस्टिंग मैं कर चुकी थी। तो बस बर्तन धोऊंगी और उसके बाद मेरा काम होगा पूरे घर में पोछा लगाना। तो इतना काम करते करते मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया था। तो बस ये थोड़ा सा सुकून था कि लंच बन गया था ना, तो इसी वजह से मैं अपने काम जो है धीरे धीरे निपटा रही थी कि चलो एक तो तसल्ली है कि खाना तो बना बनाया मिल जाएगा। तो इतनी भी अगर हेल्प हो जाए ना, हस्बैंड इतनी भी हेल्प कर दें तो बहुत होता है। और वैसे भी औरतों को जो है ना अपना ही तरीका पसंद आता है काम करने का, तो इससे ज़्यादा काम हम लोग हस्बैंड से करवा भी नहीं सकते, आप लोग समझ सकते हैं इस चीज़ को। आज जो है मुझे आप लोगों से एक बात पूछनी है कि आप लोग मुझे कहाँ कहाँ से देखते हैं, किस किस जगह से आप लोग वॉच करते हैं। तो मेरा बहुत मन होता है ये जानने का कि मैं भी जानूँ कि कौन कहाँ से मुझे देख रहा है। तो आज प्लीज़ आप लोग एक काम करना कि लाइक तो ज़रूर कर देना वीडियो को, लेकिन लाइक के साथ साथ कमेंट करना और कमेंट के आगे आप जिस भी जगह से जो है मुझे वॉच करते हैं वो जगह का नाम ज़रूर लिखना। तो मैं भी देखना चाहती हूँ कि आप लोगों का प्यार कहाँ कहाँ से जो है मुझे मिलता है। तो देखिए यहाँ पर जो है हो चुके हैं बर्तन वॉश। अब बस फटाफट से लगाऊंगी पोछा। और कैसा होता है ना हम लेडीज़ के साथ कि काम के चक्कर में ना हम अपनी बीमारी भूल जाते हैं। मतलब मेरी जो स्पीड हुई थी ना यहाँ पर, मैं ये भूल गई थी कि इससे एक दिन पहले मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो रही थी। क्योंकि ना गंदा घर देख के ना मुझे तो इतना ज़्यादा गुस्सा आता है ना, मेरा तो पहले कुछ काम करने का मन ही नहीं करता है घर में। हाथ ही नहीं उठता है कि मैं कौन सी जगह से काम स्टार्ट करूँ, स्पेशली किचन को देख के।
अब यहाँ पर जो है ना मैं आप लोगों से इवनिंग के टाइम मिल रही हूँ। फिर लंच वगैरह किया, आपको पता ही है दोपहर में राजमा चावल हस्बैंड ने बना दिए थे। थोड़ा लंच करने के बाद मैंने रेस्ट भी किया और अब बना रही हूँ शाम की चाय। तो बस आ, मिल के जो है चाय पियेंगे। इस टाइम पे दोनों बच्चे आ, अपना जो है पार्क वगैरह शायद गए हुए थे क्योंकि जो सैटरडे संडे का दिन होता है ना वो उनका पूरा इंजॉय का दिन होता है तो अपना फुली इंजॉय करते हैं। और अब क्योंकि मौसम थोड़ा सा ठीक होने लगा है ना तो दोनों के दोनों शाम के टाइम जो है पार्क भी चले जाते हैं जब उनका मन करता है। तो बस वो लोग पार्क चले गए थे, मैं भी उठी फटाफट से यहाँ पर अभी चाय बनाऊँगी और फिर उसके बाद हम लोग करेंगे डिनर की तैयारी। मेरा ना वैसे आज का प्लान ये भी था संडे का मतलब कि मैं थोड़ा सा जो है बाहर जाऊँगी, सब्ज़ी वगैरह लेने जाऊँगी, लेकिन हस्बैंड ने जो है ना मना कर दिया। उन्होंने बोला कि मैं ट्यूसडे को ऑफिस जाऊँगा तो ऑफिस से आते हुए सब्ज़ी ले आऊँगा, तो आज जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि थोड़ा बहुत आलस जो है ना उनको भी आ जाता है छुट्टी के दिन। ये देखिए कैसे आराम से मस्ती से जो है लेटे हुए थे। तो बस अभी बैठ के हम लोग यहाँ पर चाय पियेंगे। वैसे नॉर्मली हम क्या करते हैं, जिस टाइम पे हम चाय पीते हैं ना हमारी टीवी ज़रूर ऑन होती है, लेकिन आज ऐसा कुछ नहीं था। तो बस गप्पे शप्पे लग रही थी यहाँ पर, इधर उधर की बातें हो रही थी और मैं कभी कभी ना इनको चिढ़ाती रहती हूँ इस तरीके से ना। <laughs> तो वही है, बस ऐसी थोड़ी सी मजाक मस्ती चलती रहती है और चाय वगैरह पीने के बाद फिर ये भी प्लानिंग चलती रहती है कि आज खाना क्या बनेगा, मतलब डिस्कस होता रहता है। हालांकि बनता वही है जो हमारी मर्ज़ी होती है, लेकिन डिस्कस हम लोग जो है आपस में दोनों कर लेते हैं। तो बस वहाँ पर जो है चाय पी, उसके बाद अपना जो है रूम पे आई। बहुत सारे कपड़े जो है वो फ़ोल्ड करने के लिए थे, पर यह है कि अच्छी बात कपड़े बहुत जल्दी सूख गए थे। अभी अच्छा खासा मौसम हो रहा है ना, गर्मी हो रही है, तो कपड़े काफ़ी जल्दी सूख गए थे। थोड़े से कपड़े थे जो कि मैंने फिर से बाहर डाले थे, जिसमें ब्लैंकेट वगैरह थी जो मैंने वॉश की थी। उसके बाद मैंने फटाफट से जो है आलू और गोभी कट की, क्योंकि आज बनने वाली है आलू गोभी की सब्ज़ी। और जब तक तेल गर्म हो रहा है मैं यहाँ पर टमाटर और लहसुन हरी मिर्ची जो है ना वो चॉप्ड कर दूँगी। नॉर्मली तो मैं आपको पता ही है कि गोभी आलू की सब्ज़ी में टमाटर लास्ट में डालती हूँ, लेकिन आज मैं सोच रही थी कि चलो आज मैं पहले ही टमाटर डाल दूँगी, मतलब फ्राई करूँगी। लेकिन वही होता है ना, जब आप टमाटर डालते हैं तो सब्ज़ी को गलने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आज भी कुछ ऐसा ही हुआ, सब्ज़ी गलने में बहुत ज़्यादा टाइम जो है लगा रही थी। और सच बताऊँ ना तो जो टेस्ट तब आता है ना जब आप टमाटर बाद में डालते हैं, वो टेस्ट आ भी नहीं रहा था। तो यहाँ पर देखिए मैंने सरसों का तेल डाला है, उसमें राई डाली है, साथ में वही चॉप किया हुआ अपना टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च ऐड कर दी है। अच्छे से जो है मसाले को भूनेंगे और ऐड करेंगे ड्राई मसाला। और कोई ना मुझे बोल रहा था, कोई कमेंट आया था कि आप जब देखो सबको बोलते रहते हो कि राई डालना है, राई डालना है, आपको पसंद है तो ज़रूरी थोड़ी ना है कि सबको पसंद है, सब अपने हिसाब से डालेंगे। तो देखिए राई डालने का मतलब मैं आपको ये नहीं कहती हूँ कि आप भी राई डालिए, लेकिन राई डाल के टेस्ट अच्छा आता है, इसीलिए मैं आप लोगों से बोलती हूँ, कभी होता है ना कि हम लोग अलग तरीके से सब्ज़ी बनाते हैं, सबका अपना अपना तरीका होता है, लेकिन कभी किसी के बताए हुए तरीके से अगर हम सब्ज़ी बनाएं और उसके बताए हुए तरीके वाला मसाला डालें तो सब्ज़ी का जो टेस्ट है ना वो थोड़ा सा अलग हो जाता है, थोड़ा सा हटके हो जाता है। तो बस जिस तरीके से मैं बनाती हूँ ना वो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। बाकी तो देखिए आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको जीरे का तड़का अच्छा लगता है तो आप जीरा डालिए, आपको राई का अच्छा लगता है तो आप राई डालिए, वो सब कुछ जो है आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन मैं बता रही हूँ कि हमारे जैसे पहाड़ी खाना होता है ना, इसमें मोस्टली सब्जियों में ना जखिया हम लोग डालते हैं, तो क्योंकि जखिया हर किसी को मिलता नहीं है तो बस उसी को रिप्लेस कर दिया है मैंने राई के साथ। तो जिन जिन सब्जी में जैसे हम लोग जखिया डालते हैं तो मैं उसमें ना राई ऐड कर देती हूँ। तो जैसे आलू गोभी की सब्ज़ी हो गई और साथ में हरी सब्ज़ी हो गई, आप इसमें डाल के देखना राई का तड़का वाकई बहुत टेस्टी लगता है। इनफैक्ट जीरे से भी अच्छा लगता है मुझे तो, बाकी तो अपने अपने टेस्ट के ऊपर बात है। तो सब्ज़ी वगैरह जो है मैंने फ्राई कर दी थी, उसके बाद दूध चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए। अब मैं आप लोगों से मिल रही हूँ नेक्स्ट डे मॉर्निंग। तो बच्चों के कपड़ों पे जो है आधे कपड़ों पे प्रेस थी और बस इनके ब्लेज़र जो है ना वो सूखने के लिए मैंने रखे हुए थे, तो सुबह तक वो भी सूख गए थे। तो बस अभी जो स्टीम आयरन है ना वो मैं कर दूँगी। आपको याद होगा ये प्रमोशन के लिए आई थी, बट ये वाकई काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और इस टाइम पे जैसे अभी प्रेस वगैरह का टाइम नहीं रहता ना, इस तरीके से ना हैंग करके फटाफट से स्टीम आयरन कर दो तो इतने अच्छे से जो है ब्लेज़र वगैरह में ये आयरन जो है काम करती है ना कि मैं क्या ही बोलूँ, और बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लेता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों के जो ब्लेज़र है ना उसमें प्रेस कर दी है। मैं उनके कपड़ों में प्रेस करी थी। इस बीच जो है अपना बच्चे नहा धो रहे थे, तो अपना जो है वही स्कूल की जो तैयारी होती है वो कर रहे थे। इस सुबह मैंने बच्चों के लिए टिफ़िन के लिए कोई सब्ज़ी नहीं बनाई थी, क्योंकि रात को जो आलू गोभी की सब्ज़ी बनाई थी ना तो वो किसी ने भी खाई ही नहीं, बहुत कम सी वंशिका के पापा ने खाई थी, क्योंकि रात को मैंने ना चावल बनाए थे, क्योंकि राजमा भी दिन की बची हुई थी, तो आज वही सब्ज़ी से काम चलाना था, काफ़ी सारी सब्ज़ी रखी हुई थी। तो बस बच्चों के लिए मैंने रोटी बनाई और वही सब्ज़ी जो है अभी गर्म करके दे दी। नॉर्मली मैं देती नहीं हूँ, लेकिन हाँ जिस दिन बहुत ज़्यादा बच जाती है उस दिन जो है यूज़ करना तो होता ही है, तो फिर जो है मैं बच्चों को दे देती हूँ। अब यहाँ पर बच्चों के लिए ना नाश्ते के लिए मैंने जो केलॉग्स के फ्रूट लूप्स होते हैं ना वो मंगवाए हुए थे, वो राउंड शेप में आते हैं अलग अलग फ्लेवर के। तो आज मैंने पहली बार जो है बच्चों के लिए मंगाए थे ना। बहुत दिन से बच्चे क्या बनाना खा के जा रहे थे और सुबह सुबह ना वो कहते हैं कि मम्मा कुछ हैवी खाने का मन नहीं करता है, मतलब उनका अगर आ, कुछ फेवरेट बना हो शाही पनीर जैसी चीज़ फिर तब तो वो फिर भी खा लेते हैं, लेकिन अगर पराठे वगैरह सब्ज़ी हो ना तो नहीं खाते हैं इतनी जल्दी से। तो ये जो हल्का फुल्का नाश्ता होता है दूध के साथ फटाफट से दे दो तो बच्चों के अंदर एनर्जी भी रहती है और बच्चे ना शौक शौक में ना नाश्ता भी करके जाते हैं, खाली पेट नहीं जाते हैं। तो बस दोनों बच्चों को मैंने जो है वो खाने के लिए दे दिया है और यहाँ पर लगा दिए हैं दोनों के टिफ़िन, सब्ज़ी और सिंपल सी रोटी रखी है आज। और दोनों बच्चे बड़े खुश होकर खा रहे थे। मुझे लग रहा था ना जाने इनको पसंद आएगा या नहीं आएगा, बट क्योंकि नई चीज़ थी तो दोनों बच्चों को जो है पसंद आ ही गई।
ये है वो टाइम जब मुझे समेटना होता है अपना किचन। घर के सारे काम मैं कर चुकी थी, बस मेरा किचन समेटना बाकी था, तो फटाफट से बस उसी को मैं समेट रही हूँ। और इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का भी मैं एंड करूँगी। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक ले bye bye and take care.